Friends, welcome to my channel Mahila Toofan. दोस्तों, आज की मेरी वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है और यूजफुल भी, क्योंकि आज की वीडियो का मेरा टॉपिक है स्मार्ट बने दिखे नहीं। कहने का मतलब है कि आपको स्मार्ट दिख दिखने से ज़्यादा फोकस करना है बनने पे। स्मार्ट लोगों की एक अपना अलग एटीट्यूड होता है, जीवन जीने का एक अलग ही स्टाइल होता है। तो आप कैसे स्मार्ट, रियल में स्मार्ट आप कैसे बने। तो बहुत सारे बच्चे होते हैं जो अपने पेरेंट्स के पैसे पे, माँ बाप के पैसे पे स्मार्ट दिखते हैं, लेकिन बात तो वैसी हो जाती है कि ऊंची दुकान फीके पकवान। कहने का मतलब अपनी दम पे, अपनी क्वालिटी से वो स्मार्ट नहीं बनते हैं, उनका सिर्फ लुक्स स्मार्ट वाला होता है। लेकिन एक बच्चा है जो मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता है, ये बच्ची है, तो वो अगर अपने दम पे, जैसे पटना की चाय वाली हुई, कल्पना चावला हुई जो एक कांस्टेबल की बेटी थी, तो वो लोग अपने दम पे बहुत गरीब थी, बहुत ख़राब परिस्थिति में थी, फिर भी अपने दम पे वो स्मार्ट बनी, कामयाब हुई। तो ये रियल स्मार्टनेस होता है। तो ऐसे स्मार्टनेस जुनून अपने अंदर आग कैसे लेके आएँ, कैसे हम में हमेशा जोश बना रहे हैं, मोटिवेट रहें और स्मार्ट बने दिखे नहीं। तो स्मार्ट बनने, जैसे कि एक कहावत भी है कि जब तक दुकान में ताला लगा रहता है पता नहीं चलता कि दुकान के अंदर क्या है। उसी तरह जब कोई इंसान बोलता नहीं, सिर्फ दिखने में स्मार्ट रहता है, अच्छे कपड़े पहने होते हैं, बाल वगैरह सब अच्छे से होते हैं, मेकअप सेकअप सब अच्छे से होता है, सब कुछ देखने में परफेक्ट स्मार्ट होता है, लेकिन जैसे ही वो मुंह खोलता है तो पता चल जाता है कि ये कितना पढ़ा लिखा है, किस फैमिली से बिलोंग करता है, कहाँ रहता है। तो सिर्फ कपड़े, बाहरी आवरण से ही आप स्मार्ट नहीं बन सकते, उसके लिए स्मार्ट वाली क्वालिटी भी आपके अंदर होना चाहिए। तो ये चीज़ कैसे हम अपने अंदर लेकर आएँ और कैसे जीवन में आगे बढ़ें और स्मार्ट बने और ख़ुद अपने पैसों से स्मार्ट दिखे भी। तो स्मार्ट दिखने से ज़्यादा ज़रूरी है स्मार्ट बनना और स्मार्ट तरीके से वर्क करना। तो हम कैसे समाज में, सोसाइटी में, अपने फ्रेंड सर्कल में अपने आप को स्मार्ट बना सकते हैं। हर कोई चाहता है कि वो स्मार्ट दिखे और साथ ही साथ उसके पास एक स्मार्ट माइंड भी हो, जिससे वो हर किसी को कंट्रोल कर सके, कहने का मतलब अपने ओर आकर्षित कर सके और कन्विंस कर सके। तो चलिए आज की वीडियो हम शुरू करते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट है, बुरे समय में भी कूल रहें। ये बहुत डिफ़िकल्ट होता है क्योंकि बहुत सारे बच्चे होते हैं, girls भी हैं, जिन्हें बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है। स्पेशल मैं girls के लिए ही वीडियो बनाती हूँ, उनको ध्यान में रखते हुए। तो बुरे समय में जैसे कि आपके रिलेटिव हैं, कोई आपके घर पे आए हैं घूमने के लिए, तो दादी माँ, मौसी पुराने विचारधारा की हैं या कुछ आपको कह भी दी तो आपको वहाँ पे गुस्सा नहीं करना है, कंट्रोल कर लेना, संयम से रहना है। हर वीडियो में बोलती हूँ कि आपको करना वही है अपने मन का, लेकिन आपको सो नहीं करना है, गुस्सा नहीं करना है। वो कुछ भी बोले, लड़की है क्या कपड़े पहनती है, छोटे कपड़े पहनती है, कितना ज़्यादा हंसती है, कितना बोलती है, घर से बाहर रहती है, ज़्यादा बोलना नहीं चाहिए, ऐसे बैठना चाहिए, ऐसे उठना चाहिए। तो ऐसे में उनका जो टाइम था, उनका जो माइंड है, उन पे आपको छोड़ देना है, गुस्सा नहीं करना है बुरे समय में, क्योंकि girls को बहुत बुरा लगता है ये सब बातें कि मेरे से ही क्यों कहा जा रहा है, मैं भी तो एक इंसान हूँ, मुझे भी तो हंसने बोलने का हक है। रियल में आपका ज़मीं, आपका ये आसमां है, आपको हक है। तो ऐसे में आपको कूल रहने की कोशिश करना है, क्योंकि जो जितना ज़्यादा कूल रहता है वो उतना ही ज़्यादा जो सहता है, कहा जाता है वही आगे बढ़ता है, इस तरह की कहावत है। तो सहना चाहिए, थोड़ा सा सुनना चाहिए, बड़ों की रिस्पेक्ट करनी चाहिए, उनसे आपको बहस नहीं करना है, करना वही है जो आपका मन करे, संयम रखना है, पेशेंस इस तरह से रखना, आप घर से ही शुरुआत करें। सेकंड पॉइंट है कि कोई कितना भी कुछ भी भला बुरा आपको बोले, लेकिन आपको अपशब्द नहीं बोलना है। अपने जमा पे कभी भी कोई अपशब्द लेकर नहीं आना है, किसी के प्रति नहीं बोलना चाहिए। इससे क्या होता है कि आपको पता चल जाता है कि आप किस तरह के इंसान हो, कैसे परवरिश में आपकी परवरिश हुई है, कैसे माहौल में आप रहते हो। तो इसलिए बाहर में या घर पे ही, घर पे भी अपनी आदत में शामिल कर लो कि मुझे अपशब्द नहीं बोलना है, चाहे कोई मुझे कितना भी मुझसे लड़ाई करने के लिए तन के आ जाए, लेकिन हमें उसके सामने तन के उसी की भाषा में लड़ना नहीं है, क्योंकि उसमें फिर आप में क्या फ़र्क रह जाएगा। तो इसीलिए आपको वहाँ पे चुप रहना चाहिए, अपशब्द नहीं बोलना। कोई अपशब्द बोले भी तो आपको नहीं बोलना है, क्योंकि आप उसके तरह नहीं बन सकते हो। ऐसे कहा भी जाता है कि कीचड़ में जब हम ढेला फेंकते हैं तो वो फिर कीचड़ हम पे ही उछल के पड़ जाता है, हमारे कपड़े गंदे होते हैं। तो इस बात का आपको खास ध्यान रखना है। पॉइंट है ऑनेस्ट बने, और हाँ साथ ही साथ हंसी मजाक के, के पात्र ना बने। कहने का मतलब है कोई कुछ समय के लिए आपका मजाक उड़ाता है तो कोई बात नहीं है, लेकिन हमेशा अगर आपका कोई मजाक उड़ाता है तो या चढ़ा बढ़ा देता है उसके बाद मजाक उड़ा देता है तो ये सही नहीं है। तो आपको हमेशा मजाक का पात्र नहीं बनना है। इससे आपकी स्मार्टनेस नहीं झलकती है, बेवकूफ़ी झलकती है, क्योंकि लोग आपको बेवकूफ़ बना रहे होते हैं। और ऑनेस्ट रहें, लेकिन हर कोई आपका चंट चालाक चतुर लोग जो होते हैं वो इस्तेमाल करना दूसरे को अपने काम के लिए अच्छी तरह से जानते हैं। तो इसीलिए आप ऑनेस्ट बने रहें, लेकिन इतना भी बेवकूफ़ ना रहें कि कोई भी स्मार्टनेस से आपको बेवकूफ़ बना जाए और फिर कहो वो तो मुझे बेवकूफ़ बना गया। रियल में वो आपको बेवकूफ़ नहीं बना गया, आप खुद बेवकूफ़ बन जाती हो या बन जाते हो या हो रियल में।
इसलिए ऑनेस्टी तो ठीक है, लेकिन हंसी का मजाक ना बने और बेवकूफ़ भी ना बने। अगर कोई जैसे कि आप कहीं जॉब करते हो, मैं एग्जांपल दे रही हूँ, वहाँ के बॉस कहते हैं कि मॉर्निंग में तुम मेरे घर आ जाओगे, नाश्ता ब्रेकफास्ट बना दोगे, तो आपको वहाँ स्मार्टनेस क्या दिखानी है। डायरेक्टली तो आप ना नहीं बोल सकते हो क्योंकि आप उनके अंडर में काम करते हो, तो वहाँ पे आपको स्मार्टनेस है। और रियल में आपका काम उनके घर का ब्रेकफास्ट बनाना नहीं है, आपका जो पोस्ट है वो काम है। लेकिन ऑफिसर चाहते हैं अंडर में जब काम करते हैं कि उनसे ये काम भी करवा लिया जाए, ये काम भी करवा लिया जाए, वो लोग कठपुतली की तरह नचाते हैं। तो ऐसे में आपको वहाँ पे स्मार्टनेस दिखानी है कि सर मैं बना तो दूंगा आपके यहाँ ब्रेकफास्ट, लेकिन रियली में मेरे पास इतना सुबह मॉर्निंग में वर्क होता है कि मैं खुद ही अपना नाश्ता नहीं बना पाता और मैं ऑर्डर करके अपने लिए ऑनलाइन मंगवाता हूँ। तो ऐसे में फिर वो आपको कहीं नहीं पाएंगे क्योंकि ये इससे तो खुद का काम नहीं होता, ये मेरे घर का नाश्ता क्या बनाएगा। तो इस तरह से कुछ मतलब बहाना बनाए लेकिन स्मार्ट तरीके से कि आपको कोई समझ भी ना पाए। ऐसे रियल में आप अपना नाश्ता खुद बनाते हो लेकिन आपको कहना ऐसे है। तो इस तरह से आपको स्मार्ट बनना है। फोर पॉइंट्स है, you have a good communication skill. Communication skill ऐसी होती है, बातचीत करने का तरीका, कि हम किसी को भी कन्विंस कर सकते हैं। आजकल न्यू यूथ में सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि मैम सर मेरे पेरेंट्स मेरी बात नहीं मानते, मैं करना कुछ चाहती हूँ वो मुझे समझते ही नहीं। तो ऐसे में आप कम्युनिकेशन स्किल आपका अच्छा नहीं है, क्योंकि आप इतन जब अपने पेरेंट्स को आप नहीं समझा पा रहे हो, कन्विंस नहीं कर पा रहे हो, अपने ड्रीम नहीं बता पा रहे हो, उनसे आप डील नहीं कर पा रहे हो, तो फिर जब आप बहुत ज़्यादा भीड़ में जाओगे तो लोग आपकी बातों को कैसे सुनेंगे, चाहे प्रोडक्ट सेल कर रहे हो चाहे कुछ भी कर रहे हो, तो वो आपकी बातों से कैसे कन्विंस होंगे, कैसे आपकी बातों को सुनेंगे, समझेंगे और आप लाइफ में कैसे आगे बढ़ोगे। तो ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है। तो इसलिए अपने अंदर कम्युनिकेशन स्किल डेवलप करो। इसके लिए जो लोग बहुत अच्छा बोलते हैं, मोटिवेशनल स्पीकर होते हैं या जो बोलने में बहुत अच्छे हैं और अच्छी अच्छी बातें बताते हैं, smart Kaise Bane, जैसे मेरी वीडियो है या यूट्यूब पे और भी बहुत सारी वीडियो है, तो ये सब चीज़ें भी लाइफ में सीखनी चाहिए। ये एक एजुकेशन का पार्ट डायरेक्ट नहीं, लेकिन इनडायरेक्टली हमारी लाइफ में एजुकेशन का पार्ट है। तो इस तरह से आपको मतलब अपने अंदर कम्युनिकेशन स्किल को डेवलप करनी चाहिए, जो आपके फ्यूचर के लिए बहुत ज़्यादा नेसेसरी है, आपके भविष्य के लिए। ये पॉइंट से कुछ खो जाए फिर भी दुखी ना रहे, शांत रहें। अक्सर हमारे साथ, सबके साथ होता है कि कोई प्यारी सी चीज़ होती है हमारी जो टूट गई होती है या खो गई होती है, तो हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। अगर वो चीज़ बहुत नेसेसरी है हमारे लाइफ के लिए तो परेशान होना तो लाजमी है, लेकिन अक्सर होता है कि सौ रुपये का नोट भी खो गया, हम मार्केट जा रहे हो, सौ रुपये पचास रुपये का नोट भी खो गया, तो उसके लिए हम इतना ज़्यादा मतलब हाइपर हो जाते हैं, बहुत गुस्सा आ जाते हैं, या किसी बच्चे की वजह से हो गया जो हमसे छोटे हैं, तो उसे हम डांटने लगते हैं, फटकारने लगते हैं सबके सामने ही। तो यहाँ पे ऐसी परिस्थिति में हमें तुरंत गुस्सा नहीं करना, हमें सोचना है सौ रुपये का नोट ही तो था, पचास रुपये का नोट ही तो था, हम मान इम्पोर्टेंस तो एक एक रुपया की होती है, मानते हैं, लेकिन आपको वहाँ पे उससे क्या होगा कि और परेशान आप हो जाएंगे तो हो सके कि आपसे परेशानी में कुछ और भारी गलती हो जाए या आपको और ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ जाए। इसलिए आपको छोटे मोटे जो ये कुछ खो जाए तो फिर भी उसे कोशिश करें कि कैसे ढूंढा जाए या मिल जाए, मतलब, लेकिन वहाँ परेशान नहीं होना है। परेशान होके हम और तो प्रॉब्लम है उसे बढ़ा देते हैं। जैसे ऐसे भी हम कुछ खो जाए या छोटा मोटा चोट भी लग जाता है तो अगर हम उस चोट को थोड़ा सा सहला के आगे बढ़ जाते हैं कि नहीं मुझे कुछ नहीं हुआ तब तो ठीक है, ओके। लेकिन अगर उसी चोट को हम बढ़ावा दे दे, रोने लगे, उठे ही ना, गिरे हैं तो गिरे ही हैं, कोई उठाएगा तो हम उठेंगे, तो ऐसे में क्या हो रहा है, आप उस चीज़ को बढ़ावा दे रहे हो और वो आपके लिए ही मतलब दिक्कत होता है आगे चल के। तो आपको छोटी छोटी चोटों को सहने की आदत भी होनी चाहिए। एक स्मार्टनेस होता है कि थोड़ी सी चोट लगी तो उसे इग्नोर करके, जैसे इंटरव्यू में जाना है, थोड़ी सी चोट लग गई है आपको तो आप इग्नोर करें और आगे बढ़ें और इंटरव्यू फेस करके कामयाबी हासिल करें, क्योंकि हर चीज़ का एक टाइम होता है, फिर वो इंटरव्यू का डेट पार हो जाएगा, फिर आपको वेट करना होगा। तो उतना जो अपॉर्चुनिटी सामने आई है उसे छोड़ना नहीं है छोटी मोटी बातों के चलते। इस इस स्मार्ट लोग जो होते हैं वो बड़ी गोल पे अपना फोकस रखते हैं। जैसे बहुत सारे लोग होते हैं कि एक बार कोई अपॉर्चुनिटी आई वो छूट गई तो उसके पीछे ही पड़े रहते हैं कि मैं लाइफ में आज वहाँ होता लेकिन उस अवसर पे उस समय मैंने एक्शन नहीं लिया। और फिर लाइफ में और बहुत सारी अपॉर्चुनिटी आती रहती हैं लेकिन वो उन्हें दिखाई ही नहीं देता है और फिर वो अपॉर्चुनिटी भी पार होते रहती है। फिर वो जहाँ थे उस पोजीशन को पास्ट में ही जीते रहते हैं, जो कि कभी आने वाला दोबारा नहीं है। प्रेजेंट में जो अपॉर्चुनिटी वो उन्हें दिखाई ही नहीं देती है। तो इस तरह से स्मार्ट हो तो प्रेजेंट में फोकस करो, प्रेजेंट की अपॉर्चुनिटी को देखो और जो हो गया, जो खो गया उसे जाने दो। नेक्स्ट पॉइंट है कि जो आपसे अच्छे हैं उनकी क्वालिटी देखो कि वो कैसे बात करते हैं, कैसे बैठते हैं, उनका स्टैंडर्ड क्या है, रहन सहन का स्तर क्या है और वो कैसे कन्विंस करते हैं किसी को, उनकी स्किल क्या है। तो उस तरह से आप उनसे सीख के अपने अंदर भी उसे शामिल कर सकते हो। इसमें किसी की कॉपी कर, करने वाली बात नहीं होती है, क्योंकि अगर हम अच्छी चीज़ों को सीखते हैं और अपने अंदर उतारते हैं, अच्छी अच्छी बातें अपने आप में बोलते हैं कि मैं बहुत सुंदर हूँ, मैं बहुत अच्छी हूँ, मैं सब कुछ कर सकती हूँ, I can do it, मतलब मतलब इसे कर सकती हूँ, सब कुछ कर सकती हूँ, तो ये सारी जो बातें होती हैं उसे खुद से कहनी पड़ती हैं। तो ऐसे में क्या है कि आप दूसरे की क्वालिटी को देखकर अगर अपने अंदर भी अगर कोई दूसरा कॉन्फिडेंस है किसी के पास है, दूसरे पर्सन के पास है, तो उसे देखकर अगर आप अपने अंदर भी कॉन्फिडेंस लेकर आते हो और अपने लुक को भी चेंज करते हो, अपने आप को चेंज करते हो, अपनी आदतों को चेंज करते हो। जैसे कोई सुबह जल्दी उठता है और हेल्दी डाइट लेता है और पढ़ाई स्टडी अच्छे से करता है, देखने में अच्छा है, उससे अगर हम इम्प्रेस होकर कुछ अपने अंदर बदलाव लाते हैं, चेंज लाते हैं, तो ये अच्छा है। ये इसे कॉपी करना नहीं कहते हैं। तो ऐसी क्वालिटी आपके अंदर होनी चाहिए कि अच्छी चीज़ों को सीख कर अपने अंदर शामिल करें। सेवन पॉइंट है कि दूसरों के पक्ष को भी इम्पोर्टेंट दे, सुने। ये नहीं कि आप बोलते ही रहने, क्योंकि एक अच्छा श्रोता जो होता है वक्ता से अच्छा माना जाता है। अपने दुश्मन की भी आपको तारीफ़ करनी चाहिए। इससे क्या होता है कि आपकी सोच ऊंची सोच ऊंची दुकान वाली होती है। तो आपकी सोच ऐसी होनी चाहिए कि हम सबको लेके साथ में आगे बढ़ना है, दुश्मन को भी मतलब साथ में लेके आगे बढ़ना है। किसी का बहुत ज़्यादा नुकसान करना या किसी से जेलस करना, ईर्ष्या करना नहीं चाहिए। तो दूसरों को भी इम्पोर्टेंस दे, दुश्मन की भी तारीफ़ करें। ये होता है एक स्मार्ट एटीट्यूड कि जैसे कि एक बड़ी लाइन है तो उसे हम छोटी कैसे करें, तो उस लाइन को हमें मिटाना नहीं है, बल्कि हमें क्या करना है, उससे भी बड़ी लाइन हमें उसके ऊपर खींच देनी है या खींचनी है, जिससे क्या हुआ कि हम उससे भी ज़्यादा मतलब बड़े हो जाए, लाइफ में कामयाब हो जाएं। इसके लिए हमें अपनी कामयाबी के लिए किसी को चोट पहुंचाने की ज़रूरत नहीं है या किसी को मिटाने की ज़रूरत, किसी की लाइन कामयाबी को मिटाने की ज़रूरत नहीं है। ये होती है स्मार्टनेस, रियल में स्मार्टनेस। और ऐसी सोच वाले जो भी बंदे होते हैं, girls हैं या बॉयज़ हैं या जो भी लोग हैं, वो लाइफ में बहुत आगे ऊंचाइयों को छूते हैं। उनका गोल बहुत बड़ा होता है और उन्हें गोल लक्ष्य ही दिखता है, इसके आगे पीछे कुछ नहीं दिखाई देता है। तो इस तरह की सोच के साथ आपको स्मार्ट बनना है और अपने दम पे कमाना है, ना कि माँ बाप के पैसों पे ऐश करना है। जो स्मार्ट होते हैं वो अपने दम पे अर्न करते हैं, कमाते हैं और उनकी पहचान से पेरेंट्स पहचाने जाते हैं, ना कि पेरेंट्स की पहचान से उन्हें पहचाना जाता है। तो ऐसे स्मार्ट बनो, ऐसे लाइफ में कामयाब हो। धन्यवाद।